पीएम मोदी ने संसद हमले पर जताया दुख। अपनी ही पार्टी के विरुद्ध कैलाश विजयवर्गीय ने दिया बयान। क्या अब पार्टी के खिलाफ जाएँगे कैलाश विजयवर्गीय? आखिर कांग्रेस क्यों बना रही संसद हमले को एजेंडा? नमस्कार, आप देख रहे हैं next9news political byte। मैं हूं आपके साथ आकाश त्रिवेदी। दर्शकों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे खास प्रोग्राम बयानी बवाल पर। और इस खास प्रोग्राम पर बात करेंगे ऐसे ही एक बयान को लेकर जिसके बाद से ही यहाँ पर जो राजनीति है वो लगातार गर्माती हुई नजर आ रही है। दर्शकों, आपको बता दें कि भारतीय जनता पार्टी की ही नेता कैलाश विजयवर्गीय का बड़ा बयान आता है और कैलाश विजयवर्गीय संसद के अंदर हुई चूक को लेकर उसे छोटी सी घटना बताते हैं और इस पर अपनी तमाम प्रतिक्रियाएं रखती हैं। बता दें कि यहाँ पर कैलाश विजयवर्गीय का यह मानना है कि जो संसद के अंदर घटना घटी वह एक छोटी सी घटना थी। कांग्रेस पार्टी के नेता इसे बढ़ा चढ़ाकर दिखा रहे हैं। वहीं इस पूरे मुद्दे पर अमित शाह ने भी यह बताया है कि यहाँ पर जो चूक हुई वो काफ़ी ज़्यादा बड़ी है और भविष्य में इसके लिए ध्यान दिया जाएगा और इसके कड़े इंतजामात किए जाएंगे। वहीं इस मुद्दे पर देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी कहा कि ये जो समस्या है ये बड़ी समस्या है और इसको जल्द से जल्द सुलझाया जाएगा और जो भी इसके पीछे दोषी हैं उनको यहाँ पर सजा दिलाई जाएगी। लेकिन कैलाश विजयवर्गीय यहाँ पर अपनी पार्टी से थोड़ा अलग बोलते हुए नजर आए। दर्शकों, आपको बता दें कि इनके ये बयान आने के बाद से ही कई कयास लगाए जा रहे हैं। पहले मैं आपको इनके बयान के बारे में थोड़ी जानकारी दे दूं तो यहाँ पर बीजेपी के राष्ट्रीय महासचिव कैलाश विजयवर्गीय ने संसद सुरक्षा उल्लंघन के मुद्दे को लेकर विपक्ष पर कटाक्ष किया। उन्होंने कहा कि विपक्ष एक छोटी सी बात का मुद्दा बनाकर हैरानी की, आ, बना रहा है और इस तरह की बातें कर रहा है। हैरानी की बात यह है कि देश के गृह मंत्री अमित शाह इस मुद्दे पर अपनी बात रख चुके हैं और इसको वो बड़ी चूक बता चुके हैं। वहीं कैलाश विजयवर्गीय ने कहा है कि विपक्ष एक छोटी सी बात को बहुत बड़ा बना रहा है, जबकि बड़ी बात तो यह है कि कांग्रेस सांसद के घर पर 400 करोड़ रुपए के बेनामी संपत्ति आ, मिली है, इस पर किसी ने कुछ नहीं बोला। वहीं संसद के मुद्दे को इतना बढ़ा चढ़ाकर दिखाया जा रहा है जिससे कि कांग्रेस सांसद के घर पर जो 400 करोड़ से ज़्यादा की संपत्ति मिली है उसको दबा दिया गया है। बता दें कि यहाँ पर कैलाश विजयवर्गीय का यह मानना है कि भारतीय जनता पार्टी के ऊपर जो कांग्रेस पार्टी इल्जाम लगा रही है, संसद सदन के अंदर जो चूक हुई उसको लेकर यहाँ पर आकर कहीं ना कहीं कांग्रेस पार्टी उस बात को बड़ा बना रही है और बढ़ा चढ़ाकर दिखाने की कोशिश कर रही है, यहाँ पर ट्रोल करने की कोशिश कर रही है। जबकि बात इस मुद्दे पर करनी चाहिए कि कांग्रेस सांसद के घर पर 400 करोड़ से ज़्यादा की अवैध संपत्ति मिली है, उस पर आखिर कोई बात क्यों नहीं कर रहा। बता दें कि दूसरी ओर कांग्रेस के वरिष्ठ नेता वेणुगोपाल ने कहा है कि दिल्ली पुलिस ने इसे एक आतंकवादी हमला कहा है। यह केंद्रीय गृह मंत्री के अंतर्गत आता है, ना कि किसी और के।
वहीं हमने इस घटना का राजनीतिकरण नहीं किया है, हमने इसे आतंकवादी हमला नहीं कहा। इस बीच कांग्रेस के सांसद धीरज साहू की इसी टिप्पणी की सारा पैसा उनका नहीं, कैलाश विजयवर्गीय एजेंसियों की इसकी जांच करने के लिए बात कही थी। बता दें कि यहाँ पर जो इनके नेता हैं कांग्रेस पार्टी सांसद कैलाश विजयवर्गीय के द्वारा, इनके द्वारा जो बताया गया, यानी कि धीरज साहू जिनके घर पे 400 करोड़ रुपए से ज़्यादा की संपत्ति मिली है, उनका ये कहना है कि ये जो संपत्ति का दायरा आ रहा है ये पूरी तरह से झूठा बताया जा रहा है। वहीं इसकी जांच को लेकर यहाँ पर कैलाश विजयवर्गीय ने कई बातें अपनी रखी। इसके साथ ही आपको बता दें कि देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने संसद सुरक्षा की सेध की घटना पर अपनी प्रतिक्रिया को पूरी तरह से व्यक्त किया है, इसे गंभीर मामला बताया है। वहीं प्रधानमंत्री के राजनीतिक दलों से इस मुद्दे का राजनीतिकरण करने से परहेज करने का भी आग्रह किया है। बता दें कि उन्होंने कहा है कि इस राष्ट्रीय सुरक्षा का मामला बताया गया। पीएम मोदी के टिप्पणी एक अखबार को एक इंटरव्यू पर दी, तब इस बात को उन्होंने रखा। वहीं उन्होंने इस घटना की गहन जांच का भी आह्वान किया। बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पहले अपने वरिष्ठ मंत्रियों को lok sabha में सुरक्षा उल्लंघन को गंभीरता से लेने का निर्देश दिया। उन्होंने गुरुवार को एक बैठक के दौरान अपने मंत्रियों से कहा, इस घटना को गंभीरता से लें, राजनीति न करें, हम सभी को सावधानी बरतनी होगी। इसके साथ ही आपको दर्शकों बता दें कि सरकार ने संसद की सुरक्षा की असंभावित खामियों की जांच के लिए एक पैनल का गठन भी कर लिया है, जिसकी वजह से दो लोग lok sabha में घुसपैठ कर गए और कार्यवाही को बाधित करने का प्रयास किया गया। वहीं lok sabha अध्यक्ष ओम बिरला ने भी शनिवार को सदन की सदस्यों से सूचित किया था। उन्होंने आज जो है संसद परिसर की सुरक्षा के विभिन्न पहलुओं की जांच करने की बात कही थी और ये कहा था कि इसके अंदर जो भी दोषी हैं, जो लोग भी इस पूरे मुद्दे पर शामिल हैं, उसे आज जो है पकड़ा जाएगा, पूछताछ की जाएगी, जो भी जानकारी निकल कर आएगी वो पूरी कमेटी मेंबर के सामने रखी जाएगी। ऐसा नहीं कि किसी एक व्यक्ति या किसी एक विशेष पार्टी को बताया जाए, बल्कि पूरी पार्टी जो संसद के जितने भी सदस्य हैं उनके सबके सामने पूरी जाँच को रखा जाएगा और कड़ाई से इसकी जांच की जाएगी। जो भी इसके पीछे दोषी हैं उनको यहां पर सजा दिलाई जाएगी। वहीं बता दें कि आगे ओम बिरला ने इस बात को कहा कि नई संसद के सदन की कार्यवाही सुचारू ढंग से चलाने के लिए सभी से सहमति लेने के लिए फैसला करना और इस आधार की कार्यवाही की जाएगी कि आगे सबकी सहमति रहे और जो सदन की कार्यवाही है वो सुचारू रूप से चलती रहे, उस पर इस मुद्दे को लेकर कोई बाधा ना आए और इस मुद्दे को लेकर टीका टिप्पणी सदन के अंदर ना की जाए, बल्कि इसकी जांच चल रही है। जांच होने के बाद जो भी पहलू आएंगे वो सबके सामने रखी जाएंगी। वहीं बिरला ने कहा कि घटना की विभिन्न उच्च स्तरीय जांचों का उल्लेख करते हुए संसद के आवश्यक और प्रभावी कार्य जो है कार्यवाही करने की बात को उन्होंने रखा। वहीं बिरला ने सांसदों को लिखे पत्र पर कहा है कि ये दुर्भाग्यपूर्ण है कि कुछ राजनीतिक दल और कुछ सांसद सदन द्वारा लिए गए सदनों के निलंबन के फैसले को संसद से में हुई घटना से जोड़ रहे हैं। ये अनु, अनुचित बताया जा रहा है। वहीं सांसदों के निलंबन और सदन में 13 दिसंबर 2023 को हुई घटना का परस्पर कोई संबंध नहीं। सांसदों का निलंबन विशुद्ध और रूप से संसद के सर्वश्रेष्ठ सांसदीय परंपराओं का अनुपालन से जुड़ा है। संसद जो है नए संसद भवन में प्रवेश के समय हम सभी ने मिलकर तय किया था कि हम सदन की तख्तियों और प्लेट कार्ड से लेकर कोई भी इस पर अपनी टिप्पणियां नहीं रखेंगे। वहीं सदन में वेब की जानकारी से हंगामा नहीं करेंगे। इसी संदर्भ में सदन की गरिमा और प्रतिष्ठा की सुरक्षा के लिए भी सदन के सदस्यों को निलंबन का कठोर निर्णय लेना पड़ा। बता दें कि इस निर्णय को उनको भी दुख है, लेकिन आप सभी मेरी अपेक्षा भी है कि भविष्य में सभी सदस्य सदन की गरिमा को सर्वोपरि रखेंगे। दर्शकों, आपको बता दें कि यहाँ पर देश के अंदर जहाँ पर लगातार संसद सदन वाले मामले को लेकर यहाँ पर लगातार विपक्षी पार्टी हंगामा काट रही है, यहाँ पर कांग्रेस पार्टी इस मुद्दे को लगातार छेड़ रही है और यहाँ पर अमित शाह से ये बोल रही है कि आप सदन के अंदर आकर इस बात का जवाब दीजिए, पुष्टि करिए और इसके अंदर क्या-क्या जानकारियाँ चल रही हैं उसके बारे में यहाँ पर सबको आकर बताइए। वहीं यहाँ पर कैलाश विजयवर्गीय का यह मानना है कि यहाँ पर सदन के अंदर जो भी चल रहा है या जो संसद के अंदर हंगामा हुआ, इसको छोटी सी चूक उन्होंने बताई और ये कह दिया कि यहाँ पर जो भी आ, काम किया गया वो छोटी सी बात है और कांग्रेस पार्टी या विपक्षी पार्टी इसको बढ़ा चढ़ा कर दिखा रही है ताकि उनका जो ठिकरा है वो किसी और पे फोड़ा जा सके। बता दें कि इस मुद्दे पर कैलाश विजयवर्गीय ने पूरी तरह से कांग्रेस सांसद के ऊपर हमला बोला। धीरज साहू जो झारखंड से सांसद हैं कांग्रेस के, और उनके घर पर अवैध रूप से जो कैश मनी बरामद हो रही है उसको लेकर यहाँ पर लगातार चर्चाएं तेज है। वहीं अटकलें लग रही हैं कि जब बीजेपी पार्टी के सभी नेता ये मान चुके हैं, चाहे वो गृह मंत्री अमित शाह जी हों, यहाँ पर देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हों, ये मान चुके हैं कि ये एक बड़ी चूक है, तो आखिरकार कैलाश विजयवर्गीय अपने मुद्दे से भटक कर क्यों बोल रहे हैं? वो भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ जाकर ऐसी बातों को क्यों रख रहे हैं? जब उनके पार्टी के नेता इस बात को मानने को तैयार हैं तो कैलाश विजयवर्गीय को ये सब छोटी बात बोलने की क्या जरूरत थी? वहीं आपको बता दें कि कहा यह जा रहा है कि कैलाश विजयवर्गीय को अब वो औहदा नहीं भारतीय जनता पार्टी ने दिया जो वो कहीं ना कहीं डिजर्व करते थे और चाहते थे कि आने वाले समय में उनको सीएम के रूप पर देखा जाए। और मध्य प्रदेश की रेस में सीएम की वो भी कहीं ना कहीं आगे चल रहे थे, शिवराज सिंह के बाद उनका ही नंबर आ रहा था, लेकिन यहाँ पर उनको वो पद मिला नहीं। तो कहा यह जा रहा है कि कहीं ना कहीं उसी चीज़ को लेकर जो अंदर मन मुटाव यहाँ पर कैलाश विजयवर्गीय के मन पर बैठ गया है, इस वजह से कैलाश विजयवर्गीय इस तरीके की बातें बोल रहे हैं अपनी ही पार्टी के खिलाफ। दर्शकों, अब देखना ही होगा कि जिस प्रकार से संसद सदन के अंदर ये तमाम बातें निकल कर आईं और तमाम मुद्दों पर यहाँ पर मामला भड़कता हुआ नजर आया और कैलाश विजयवर्गीय ने यहाँ पर अपनी पार्टी के खिलाफ जो बयान दे दिया या अपनी पार्टी के तालमेल न बिठाकर जो बयान दे दिया, वो कई मायने खड़े करता है कि कैलाश विजयवर्गीय क्या अब अपनी ही पार्टी से रुष्ट हो चुके हैं। वो पार्टी के हित की बात तो कर रहे हैं, लेकिन पार्टी के लोगों की जो विचार है उससे हटकर बात कर रहे हैं। यहाँ पर उन्होंने विपक्षी पार्टियों को घेरा तो, लेकिन अपनी पार्टियों की जो नेता उनकी सहमति के विरुद्ध आकर कहीं ना कहीं जो बात कही वो कई बड़े सवाल खड़े करता है।
दर्शकों, इस पूरे मुद्दे पर आप अपनी क्या राय रखते हैं, नीचे कमेंट सेक्शन में हमें जरूर बताइएगा। फिलहाल के लिए इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों से जुड़े रहने के लिए अब देखते रहिए next nine news political byte.